हाँ दोस्तों आप सबने बिल्कुल ठीक सुना वल्ड कप 2023 से पहले इस धाकड खिलाडी में की मैदान पर वापसी गेंदबाज भी खाते हैं खोफ इस साल भारत में खेले जाने वाले वंडे वल्ड कप से पहले फैंस के लिए एक बड़ी ख़वर सामने आई है एक धाकड खिलाडी में चोट से ठीक होकर मैदान पर वापसी कर लिए है वंडे वल्ड कप 2023 इसी साल अक्टूबर मौंबर में भारत में खेला जाना है इस दोड़ा में इस से पहले धाकड खिलाडी से चुड़ी कर सामने आई है यह खिलाडी आईटें 2023 की सुर्वास में चोटिल हो गया था ऐसे में इस खिलाडी का बंडो वल्ड कप 2023 में खेलना मुस्की दिखाई दे रहा था लेकिन इस खिलाडी में अब मैदान पर वापसी कर लिए है वह बल्ली बाजी करते हुए नजर आ रहे हैं इस खिलाडी ने प्रेंस को भी बड़ी कुष्ट अबरी आईटें के तुरान चोटिल ही न्यूजलेंड की कप्तान कीन विलियमसन एक बार की मैदान पर लोट आये हैं न्यूजलेंड की सीमी तौबरों की कप्तान कीन मिलियमसन को 31 मार्च को चेनली सूपर कीम वर्सिस गुजरा टाइटन्स के पहले मैच में पैर में चोट लगी थी उन्होंने सोसल मेडिया पर एक वीडियो सेयर किया जिसमें वैब बले बाजी करते हुए दिखाई दिये उन्होंने वीडियो सेयर करते हुए लिखा नैट पर बले बाजी करने के लिए लोटना अच्छा रहा